नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों आज मैं आपको Bathroom में ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन को फिट करना सिखाऊंगा। अभी दोस्तों मेरे पास यहाँ पे PVC Swr pipe है, जिससे मैं ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन को आपको फिट करना सिखाऊंगा। और अभी यहाँ पे जहाँ पे मैं Fitting कर रहा हूँ दोस्तों, मुझे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ा है, क्योंकि जो Swr pipe है और जो Fitting है दोस्तों सब अलग अलग ब्रांड का है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे Swr और ड्रेनेज पाइपलाइन को कैसे फिट किया जाता है, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आती है, कंप्लीट जानकारी के लिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि मेरी आगे आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको Bathroom में ड्रेनेज पाइपलाइन और सीवर पाइपलाइन को फिट करना सिखाता हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पे ये जो आप एरिया देख रहे हैं ना, डीप जैसा ये खड्डा, तो दोस्तों ये है चेम्बर, ड्रेनेज पाइपलाइन का चेम्बर है। पानी यहाँ से ड्रेन होगा। जो ये वाला पाइपलाइन है ये सीधा चला गया है, बाहर चला गया है, नाली में चला गया है ये वाला पाइप, ठीक है। और ये वाला जो पाइप आप देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं 45 लगा हुआ है। तो ये अभी यहाँ पे दो Bathroom है, दोनों Bathroom का पानी यहाँ पे आएगा इस चेम्बर में, इस चेम्बर के जरिए नाली में जा रहा है। मैं सबसे एंड पॉइंट से आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ और अब मैं आपको Bathroom में लेके चलूँगा और आपको मैं बेहतर तरीके से समझा सकूँ, इसलिए अभी यहाँ पे मैं ये पूरा Swr pipe fitting कर दिया हूँ। एक एक पॉइंट मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। Fitting जो किया हूँ दोस्तों बिल्कुल प्रॉपर तरीके से किया हूँ, आपको ऐसे ही करना है बस। अभी यहाँ पे दोस्तों जो पाइप है किसी और ब्रांड का है, Fitting जो है किसी और ब्रांड का है, तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हुआ है Fitting करने में। अभी आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या सावधानी इसमें बरतनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों ये इस तरह से यहाँ पे देखिए अंदर जा रहा है, ये Bathroom वाला एरिया है, मैं दिखा रहा हूँ। देखिए ये जो दिख रहा है ना, ये पूरा Bathroom वाला एरिया है। और यहाँ पे दोस्तों देखिए ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये छोटा वाला, ये Toilet का एरिया है। और इधर दोस्तों ये लैट्रिन Bathroom अटैच आएगा। यहाँ पे ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं ये कमोड का पॉइंट है। देखिए कमोड का पॉइंट मैं यहाँ पे बनाया हूँ, सब कुछ आपको एक्सप्लेन करूँगा मैं, मैं ये कमोड का पॉइंट कैसे बनाते हैं। देखिए यहाँ से देखिए ये जो है ना, ये देखिए पहले यहाँ पे इंडियन सादा सीट लगा हुआ था, उसके बाद उसको तोड़ के हटा दिया गया। अब देखिए पाइप को गर्म करने के बाद वहाँ पे सॉकेट बनाया गया। सॉकेट बनाने के बाद देखिए वहाँ पे 45 लगाया मैं, Swr 45 है। अब ये इस तरह से आगे आ रहा है, ये देखिए इस तरह से आगे आया। उसके बाद यहाँ पे देखिए बीच में बीम आया था, तो डायरेक्ट ये पाइप डायरेक्ट घुसता नहीं, ठीक है, क्योंकि जगह नहीं है। इधर भी आगे भी वाल था, पीछे भी वाल है, तो इसलिए पाइप को सेंटर से कट किया। कट करने के बाद एक सॉकेट दे दिया हूँ, ये देखिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस तरह से कमोड का पॉइंट मैं बनाया हूँ। अब कमोड का पॉइंट दोस्तों मेजर करके मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए आप ये एरिया ये दे सकते हैं। देखिए यहाँ पे CPVC pipe fitting हुआ है, ऊपर वाला फ्लश का है, नीचे वाला जेट का है। जेट को ऑपरेट करने के लिए यहाँ पे देखिए ये कंसील दिया गया है जगुआर एस्को मॉडल वाला। उसके बाद ये हेल्थ फ्यूसेट का पॉइंट है। तो टोटल ये जो एरिया है कमोड का पॉइंट मैं बनाया हूँ, इसका भी वीडियो दिया हूँ, ऊपर आइटम में मिलेगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए मेजर करके मैं दिखाता हूँ कमोड का पॉइंट।
देखिए ये कमोड का पॉइंट है। उसके बाद ये वाला जो आप वाल देख रहे हैं ना, जिसमें ये कंसील लगा हुआ है, राइट साइड वाला वाल हो रहा है। राइट साइड वाले वाल से देखिए आपको कम से कम 22 इंच रखना है, मैक्सिमम यहाँ पे आप 24 इंच रखेंगे राइट साइड वाले वाल से। ये देखिए इसको मैं मेजर करके आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए साइड वाले वाल से मैं लगाया और अभी दोस्तों देखिए यहाँ पे आ रहा है ये 24 इंच आ रहा है, तो इसको मैं मैक्सिमम रखा हूँ। 24 इंच ही रखिए, 24 इंच से ज़्यादा नहीं रखना चाहिए। और अगर आपका Bathroom पतला है, चार फीट का है या फिर पाँच फीट चौड़ा है, तो फिर आप उसको सेंटर में भी रख सकते हैं। पीछे से मैं दिखाता हूँ, साइड वाले वाल से 22 इंच, मैक्सिमम 24 इंच, पीछे वाले दीवार से देखिए अभी यहाँ पे दोस्तों इसका जो सेंटर है ये 10 इंच आ रहा है, तो 10 इंच ही रखना है, 10 इंच से कम मत रखना, नहीं तो फिर कमोड को फिक्स करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा। तो कमोड का जो पॉइंट है दोस्तों, पीछे वाले दीवार से कम से कम 10 इंच, मैक्सिमम 11 इंच रखना है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे ये कमोड का पॉइंट बनाया गया है और जो भी Fitting आपको करना है इसका डायरेक्शन आपको उल्टा नहीं रखना है। देखिए अब यहाँ पे दोस्तों Toilet कमोड लगेगा, जो भी कचरा होगा यहाँ से ड्रेन होता हुआ उधर को जाएगा, ठीक है, उधर जाएगा। इसलिए कभी भी ये जो Fitting है दोस्तों डायरेक्शन इसका उल्टा नहीं रखना है। एस डब्ल्यू आर में दोस्तों ये सिर्फ एक ही साइड सॉकेट होता है और एक साइड प्लेन होता है। तो अभी देखिए सॉकेट वाला ऊपर के तरफ रखेंगे, देखिए यहाँ से इस तरह से कचरा जाएगा। और उसके बाद देखिए सॉकेट यहाँ पे दिया मैं, अभी ये प्रॉपर डायरेक्शन है, उल्टा नहीं रखना है, यही चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब जहाँ पे डायरेक्शन इसका उल्टा हो तो वहाँ पे सॉकेट लगाना पड़ता है। इस तरह से इधर का ये पाइपलाइन हो गया दोस्तों, ये Toilet वाला पाइपलाइन है, 110 एम एम का पाइप है ये S W R P V C. अब दोस्तों इधर जो आप ये वाला पाइप देख रहे हैं ये ड्रेनेज वाला पाइपलाइन है, यानी कि Bathroom में नहाने धोने के बाद जो भी पानी गिरेगा वो यहाँ से इस पाइप के जरिए ड्रेन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं नहानी ट्रैप दिया हूँ। ध्यान रखिए कभी भी यहाँ पे 90 डिग्री का एल्बो आपको नहीं यूज करना है। नहानी ट्रैप देने का फ़ायदा दोस्तों ये है कि यहाँ पे पानी स्टोर होता है और जब यहाँ पे पानी स्टोर रहेगा तो फिर बाहर जो नाली होता है उसका स्मेल यहाँ पे नहीं आएगा, क्योंकि कभी भी दोस्तों पानी को चीर के ऊपर गैस नहीं आता है, इसलिए स्मेल नहीं करेगा। तो यहाँ पे 90 डिग्री का एल्बो ना यूज करके यहाँ पे नहानी ट्रैप यूज करिए। देखिए यहाँ पे चार बाई चार का नहानी ट्रैप यूज हुआ है। और मैं दोस्तों आपको रिकमेंड करता हूँ कि Toilet पाइपलाइन के लिए और ये ड्रेनेज के लिए चार इंच का ही पाइप रखिए, काफ़ी अच्छा रहेगा, पानी निकलने में दिक्कत नहीं होगा और इन फ्यूचर उसमें कचरा भी नहीं फंसेगा, ब्लॉकेज नहीं आएगा। अब इस तरह से ड्रेनेज पाइपलाइन आगे आ रहा है, ये देखिए यहाँ भी एक 45 दिया मैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए डायरेक्शन इसका उल्टा नहीं है, पानी का फ्लो इधर से होता हुआ इधर आगे की तरफ आएगा। तो देखिए 45 दिया, उसके बाद यहाँ पे एक पाइप का पूरा लेंथ लिया गया है, देखिए ये सॉकेट है। अब इस तरह से ये आगे जा रहा है, देखिए इस तरह से आगे आया। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों एक वाई दिया गया है, आपको प्लेन टी नहीं लगाना। प्लेन टी में क्या होता है दोस्तों, पानी जब इधर से आएगा ना तो इधर भी फ्लो हो सकता है या फिर इधर का पानी जो आएगा वो इधर भी फ्लो हो सकता है, यानी कि बैक भी मार सकता है। इसलिए आप दोस्तों प्लेन टी का इस्तेमाल ना करिए, यहाँ पे इस तरह से वाई टी का यूज कीजिए। वाई टी में देखिए क्या फ़ायदा है, इसका पानी ये सीधा निकल जाएगा आगे और इसका पानी देखिए यहाँ पे इस तरह से आएगा, 45 दिया हूँ मैं।
उसके बाद 45 से इधर स्लिप करके वो सीधा आगे चला जाएगा। अब इसका पानी इधर पीछे आने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो यही फ़ायदा होता है दोस्तों वाई टी लगाने का। यहाँ पे टी के जगह पे आप वाई टी को यूज करिए, ज़्यादा बेटर होगा। अब देखिए यहाँ पे इसको कैसे लिया मैं, यहाँ भी मैं नहानी ट्रैप दिया चार बाई चार का। ये जो है दोस्तों नहाने धोने के बाद इसका जो भी पानी गिरेगा यहीं से ड्रेन होगा। पहले जो मैं दिखाया हूँ आप ये देख सकते हैं, ये वाला, ये दोस्तों Wash basin का है, ठीक है। यहाँ पे Wash basin आएगा, ये देखिए यहाँ पे दिया हूँ, या फिर वॉशिंग मशीन भी लगा सकते हैं, तो उसका पानी यहाँ से ड्रेन होगा। नहाने धोने वाला जो भी पानी है इस एरिया में देखिए यहाँ पे डाइवर्टर लगा है, शावर लगा है, पानी जो भी गिरेगा यहाँ से इस तरह से ड्रेन होता हुआ आगे जाएगा। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों वाई टी में इधर मैं सॉकेट दे दिया, क्योंकि यहाँ पे एक तरफ सॉकेट नहीं होता है, सिर्फ यही दोनों पे सॉकेट है। अब यहाँ पे दोस्तों वाई टी में इस तरह से सॉकेट देके पाइपलाइन को आगे ले रहा हूँ मैं। इस Bathroom का पूरा ये ड्रेनेज वाला और सीवर पाइपलाइन वाला Fitting कंप्लीट हो गया है। अब देखिए इस तरह से आगे जा रहा है, ये देखिए यहाँ से दोस्तों आगे आया। उसके बाद देखिए यहाँ भी मैं वाई टी का यूज किया हूँ। देखिए 45 लगा के यहाँ पे वाई टी लगाया, वाई टी में देखिए इसको इस तरह से आगे भेज दिया मैं। और इधर का दोस्तों ये पहले वाले Bathroom का पानी आएगा, दोनों पानी इधर से लेके उसके बाद यहाँ पे देखिए चेम्बर में गिरेगा, चेम्बर से होके उसके बाद ये बाहर नाली में चला जाएगा। ये देखिए इस तरह से Fitting हुआ है। और ये वाला Bathroom का मैं अभी अभी आपको दिखाया हूँ। उसके बाद अब यहाँ से दोस्तों ये पाइपलाइन आगे जा रहा है पहले वाले Bathroom में, चलिए वहाँ दिखाता हूँ, वहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा क्या क्या दिक्कत होता है इसमें Fitting करने में, अगर Fitting ख़राब मिलता है तो। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से आगे आ रहा है। अब ये पूरा सीधा लेंथ ही लेंथ कनेक्ट है पाइप का। ये देखिए, देखिए यहाँ पे इस तरह से आया। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, वीडियो को ध्यान से आप देखना। ये देखिए यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ना, यहाँ पे तीन पाइप, ये जो है दोस्तों ये लैट्रिन वाला पाइप है, यानी कि Toilet से आ रहा है। देखिए ये वाला जो आपको मैं उधर से Toilet दिखाया हूँ, उधर का एरिया जो आप देख रहे हैं ना, उधर का उस Toilet का दोस्तों जो भी कचरा है वो इधर आएगा। ये देखिए यहाँ पे पाइप आके रुक गया। उसके बाद ये वाला जो पाइप देख रहे हैं इस Toilet का है, इस Toilet का जो भी कचरा है वो इस पाइप के रास्ते यहाँ आएगा। उसके बाद यहाँ से ड्रेन होगा। ये वाला जो पाइप है ये गया है जो टैंक है दोस्तों, स्टोरेज टैंक है, उसमें गया है ये वाला। तो इसका कचरा, इसका दोनों का ये पाइप लेके इधर से निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों चेम्बर आएगा, बारह बाई बारह का चेम्बर यहाँ पे दूंगा मैं। तो अभी दोस्तों मैं आ गया हूँ Bathroom के अंदर। ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ना, ये Bathroom वाला एरिया है। उसके बाद जो बाहर पाइप मैं दिखाया हूँ वो पाइप दोस्तों यहाँ से आ रहा है, दोनों पाइपलाइन, ड्रेनेज वाला और ये सीवर पाइपलाइन। ऊपर वाला दोस्तों ये ड्रेनेज पाइपलाइन है और ये जो नीचे वाला है ना ये Toilet वाला पाइपलाइन है। देखिए यहाँ पे दोस्तों ड्रेनेज वाला जो पाइपलाइन है इस पाइप के ऊपर मैं लिया हूँ, क्योंकि लेवल को एडजस्ट करने के लिए दोस्तों ऑलरेडी जो मैं स्टार्टिंग में आपको दिखाया हूँ ड्रेनेज वाला जो चेम्बर है उसका लेवल अगर मैं उस पाइप का अगर मैं लेता तो यही पे आ रहा है इस पाइप का लेवल, ठीक है, इसलिए इसको मैं ऊपर ले लिया और इसको मैं नीचे डाल दिया Toilet वाले पाइपलाइन को। अब देखिए Toilet वाले में यहाँ पे मैं वाई टी दिया, वाई टी देखिए, उसके बाद देखिए यहाँ पे तीन फोर्टी फाइव लिया हूँ मैं, तीन फोर्टी फाइव लगा के इसको मैं इस तरह से थोड़ा सा इसका लेवल मैं ऊपर किया कि यहाँ पे ओडिशा पैन आएगा इंडियन सादा सीट। तो दोस्तों ये जो पी ट्रैप है ना, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर ले लिया हूँ ताकि जो है सीट ऊपर फिक्स हो। क्लाइंट का डिमांड था कि सीट को थोड़ा सा ऊपर करना है, इसलिए इसको मैं ले लिया। अब इंडियन सादा सीट को कैसे फिट किया जाता है इसका भी वीडियो है ऊपर आई टाइम में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चैनल के वीडियो सेक्शन में आप जाके देख सकते हैं या फिर प्ले लिस्ट चेक कर सकते हैं।